तो hey guys, welcome back to our channel roast with Jiya. तो जी हाँ, आज मैं बात करने वाली हूँ Armaan malik की। इन्होंने जो है अभी रिसेंट में एक इंटरव्यू दिया था कि उस इंटरव्यू में इनसे बहुत सारे क्वेश्चंस पुट किए गए, बहुत सारे क्वेश्चन इनसे पूछे गए इनसे लाइफ, इनकी लाइफ से रिलेटेड, जहाँ पे इन्होंने 50% सही बोला तो 50% जो है झूठ भी बोला। लेकिन उस चीज़ों के बारे में बाद में बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कुछ व्लॉगर्स के बारे में। और पता नहीं क्यों इनकी बातें सुन के ऐसा लगता है ना कि ये बहुत ज़्यादा जेलसी फील करते हैं किसी दूसरे व्लॉगर से। तो जब इनसे क्वेश्चन पूछा गया कि आपको सौरभ जोशी कैसे लगते हैं, कि आपको उनका कंटेंट अच्छा लगता है, आप क्या देखते हैं उनके अंदर, तो कहते हैं कि क्या देखता हूँ मैं, कुछ भी नहीं देखता, वो दिखाता ही क्या है, वो क्या दिखाता है, दाल चावल तो दिखाता है पूरा दिन और बड़ी-बड़ी गाड़ियाँ लेके घूमता है। तो भाई मुझे यहाँ पे एक बात ये समझ नहीं आई कि अगर कोई इंसान किसी के पास बड़ी गाड़ी है तो क्या वो दाल चावल नहीं खा सकता। दूसरी बात ये कि ये बोलते हैं कि ये बच्चों को ना गलत रास्ते पे लेके जा रहा है, ये बड़ी-बड़ी गाड़ियाँ दिखाना, गेम्स दिखाना, बड़ी-बड़ी चीज़ें दिखाना बच्चों के सामने, तो बच्चों को ना एक गलत रास्ते पे लेके जा रहा है। तो कोई ज़रा इनसे पूछे कि आप कौन से अच्छे रास्ते पे लेके जा रहे हैं लोगों को, आप क्या इन्फ्लुएंस कर रहे हैं लोगों को। आप भी तो दो बीवियां दिखा के जो है व्लॉगिंग कर रहे हैं, आप भी तो दो बीवियां दिखा के लोगों को गलत रास्ते पे लेके जा रहे हैं। लेकिन नहीं, हर कोई इंसान ना एक्चुअली क्या है कि अपने अंदर झांक के नहीं देखता, हमेशा जो है दूसरों में कमियां निकालता है। और रही बात देखिए कंपैरिजन करने की कि Armaan malik और अगर सौरभ जोशी का कंपैरिजन किया जाए ना तो लाख गुना अच्छा सौरभ जोशी है, क्योंकि उस लड़के ने बहुत ज़्यादा स्ट्रगल की है, कहीं ना कहीं उसका लक भी बहुत अच्छा काम आया। और सबसे अच्छी चीज़ ये रही कि देखिए अगर उसने पैसा कमाया है ना तो अपने परिवार को भी वो साथ लेके चल रहा है, जो कि ये नहीं लेके चलते। इनके हमेशा कंट्रोवर्सी रहती है, हमेशा अभी भी इनकी जो है भाई भाभी की कंट्रोवर्सी चल रही है, आए दिन जो है कंट्रोवर्सी में घिरे रहते हैं, कभी बेफालतू में कभी किसी भी इन्फ्लुएंसर का जो है नाम लेके उसके पीछे पड़ जाते हैं, बार-बार जो है रील्स बनाते हैं, कभी बोलते हैं आज यहाँ मिल, ये करूँगा वो करूँगा, तो ये हमेशा जो है कंट्रोवर्सी में घिरे रहते हैं। लेकिन सौरभ जोशी एक ऐसा व्लॉगर है कि अगर आप उसे पोक भी करोगे ना तो वो आपको कभी मुड़ के जवाब नहीं देगा। और ना ही मैंने आज तक अपनी लाइफ में कोई भी ऐसी कंट्रोवर्सी देखी है और ना ही सुनी है कि जहाँ पे सौरभ जोशी का नाम आया हो। मुझे एक चीज़ यहाँ पे ये समझ नहीं आई कि अगर कोई इंसान बड़ी गाड़ी में घूम रहा है तो उसका खाने पीने से क्या मतलब, मतलब इन, इन्होंने ऐसा क्या देखा या इन्होंने ऐसा क्या सोच के बोला कि वो दु-, वो दाल चावल खाता है, वो दाल चावल दिखाता है। क्या एक गरीब इंसान ही दाल चावल खा सकता है? क्या एक जो मिडिल क्लास का फैमिली जिसको बोला जाता है, क्या वही जो है सिर्फ एक दाल चावल या यहीं तक लिमिट रह सकता है? क्या जिसके पास जो है, जो अरबोपति हैं, क्या आज के टाइम में अगर अंबानी है, टाटा है, क्या वो दाल चावल नहीं खाते होंगे? तो इनकी मेंटेलिटी क्या है वो मुझे कुछ समझ नहीं आई यहाँ पे कि ये कहना क्या चाह रहे थे। एक तरफ तो ये जो है ये कहते हैं कि भाई वो गाड़ी दिखा रहा है बड़ी बड़ी, लेकिन दाल चावल खाता है। अरे तो यार क्या हो गया अब। लेकिन क्या है ना, एक्चुअली ये जो है बड़े बड़े ब्रांड्स दिखाते हैं। आपने देखा होगा कि इनकी वाइफ भी हमेशा जो है ब्रांड्स को प्रमोट करती रहती है, कभी गुच्ची के बैग, कभी एलवी, ये वो, हमेशा मतलब ब्रांड से नीचे बात नहीं करते। तो इनको शायद ये लगता है कि जिस इंसान के पास पैसा है ना, तो हमेशा उसको एक अपर क्लास में रहना चाहिए, उसको कभी भी जो है ना डाउन टू अर्थ नहीं होना चाहिए। शायद यही सोच के इन्होंने दाल चावल वाली बात बोली कि अगर उसके पास आज इतना पैसा, मिलियन में उनके व्यूज़ आते हैं। सौरभ जोशी ऐसा व्लॉगर है जिसके डेली जो है उसके जो व्लॉग्स हैं ना ऑलमोस्ट जो है ट्रेंडिंग में रहते हैं। वहीं पे बात आ जाती है एक सेकंड व्लॉगर के बारे में, जहां पे जो है सिद्धार्थ कन्नन ने इनसे एक और क्वेश्चन पुट किया कि भाई मैं तीन व्लॉगर्स के यहाँ पे नाम ले रहा हूँ, तो आपका फेवरेट व्लॉगर कौन है? जहाँ पे उन्होंने फुकरा इंसान, elvish yadav और Shoaib ibrahim का नाम लिया। तो इन्होंने बोला कि मुझे फुकरा इंसान पसंद है, उसके बहुत अच्छे कंटेंट होते हैं और ऐसा नहीं है कि वो सो के उठ के आया और मुंह भी नहीं धोया और जो है व्लॉग बनाने लगा। और जब उनसे पूछा गया कि elvish yadav के बारे में आपका क्या कहना है, तो उन्होंने साफ मना कर दिया कि elvish yadav का व्लॉग बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता मुझे, कंटेंट बिल्कुल भी पसंद नहीं है, उसका जो कंटेंट रहता है वो एक फुकरापंती से भरा रहता है। अब ये नहीं पता कि भाई ये किस लिए बोल रहे हैं। हालांकि पिछले कुछ दिनों से दिनों में तो इन्होंने काफ़ी ज़्यादा, जब वो बिग बॉस में गए थे, काफ़ी वाहवाही की थी और बोला था कि सपोर्ट करो भाई को, एल्विश को सपोर्ट करो, ये करो वो करो। और अभी पीछे केस हुआ था तब भी इन्होंने स्टोरी वगैरह लगाई थी, लेकिन अब अचानक से इनका मन कैसे बदल गया वो तो देखो यही जाने या फिर राम जाने। और हाँ, काफ़ी लोगों ने तो देखिए ये भी कमेंट किए थे कि शायद ये elvish yadav से इसलिए जल रहे क्योंकि elvish yadav ने एक बार इन्हें रोस्ट किया था बहुत अच्छा दो बीवियों को लेके, तब से शायद इनके मन में एक वो चिढ़ है और उनका अगर नाम आया है तो इन्होंने अपना जो है वो गुस्सा यहाँ पे निकाल दिया। फिर उसके बाद ये बात करते हैं Shoaib ibrahim, तो कहते हैं शोएब कौन शोएब, मैं तो जानता ही नहीं कौन है वो। मतलब इस तरीके से इतना एटीट्यूड कि मतलब आप एक ही जगह रहते हैं, सभी यूट्यूबर्स हैं और सबको पता है, एक दूसरे को जानते भी अच्छे से। हालांकि मुझे खुद पता है कि उनको जानते हैं क्योंकि जब भी कोई रोस्टिंग वीडियो उनके ऊपर बनाता था तो ये बोलते थे कि ये मुंबई वालों को भी नहीं छोड़ते, ये नहीं करते, वो नहीं करते। और सबसे बड़ा प्रूफ तो ये कि जो इनका ब्रॉड, ब्रॉडकास्ट चैनल है ना, वहाँ पे इन्होंने इनकी जो वाइफ है दीपिका, Shoaib ibrahim की वाइफ dipikakakar, उनकी जो है एक रील भी वहाँ पे शेयर की थी। तो ये कैसे बोल सकते हैं इतना बड़ा झूठ कि मैं तो जानता ही नहीं कौन है आखिर ये लोग। और रही बात इनके इंटरव्यू की, बहुत बड़ा इंटरव्यू था। स्टार्टिंग में जो इनसे पूछा गया, इनकी दो वाइफ की स्टोरी पूछी गई कि पायल को कैसा लगा होगा, कब शादी, तो वही इनके घुमा फिरा के जो एक ही सवाल रहते कि सात दिन में शादी की दोनों से और पायल को बिल्कुल भी बुरा नहीं लगा, ये सब चीज़ें तो ये हमेशा बताते हैं, लेकिन अपनी फर्स्ट वाइफ के बारे में इन्होंने आज तक नहीं बताया।
और हालांकि अपने व्लॉग में एक बार बता चुके हैं, ऐसा नहीं होता ना कि इंसान ने एक बार बता दिया तो फिर वो दोबारा मुकर सकता है, नहीं, जब उनको पता है कि हम अपने मुंह से एक्सेप्ट कर चुके हैं इस चीज़ को, लेकिन जब भी कहीं इंटरव्यू होता है, कुछ पूछा जाता है, तो ये हमेशा उस चीज़ को जो है मना कर देते हैं। मुझे सबसे बुरी चीज़ यहाँ पे सिर्फ यही लगी कि सौरभ जोशी के लिए इतना गलत बोला। हालांकि बड़ी गाड़ियाँ दिखाना बिल्कुल भी गलत नहीं है। क्या बच्चों को जो है सपने नहीं दिखाने चाहिए? क्या उनको सिर्फ छोटे सपने ही दिखाने चाहिए? हर इंसान को एक बड़ा सपना देखने का बिल्कुल हक है, और एक बच्चे को भी जब तक वो सपना ही बड़ा नहीं देखेंगे तो वो बड़े कैसे बनेंगे, कैसे पहुँचेंगे, अपने ड्रीम्स कैसे पूरेंगे। हाल हालांकि ये खुद भी ऐसा ही बोलते हैं कि मैं हमेशा बड़े बड़े ड्रीम्स देखता हूँ, इनके मुंह की बात है। इसी में इन्होंने जब इन, इनकी नेटवर्थ पूछी थी, इन्होंने बोला था सौ से डेढ़ सौ करोड़ मेरी नेटवर्थ है, लेकिन अपने व्लॉग में आके बोलते हैं कि उन्होंने जब मुझसे मेरी नेटवर्थ पूछी तो मैं कम क्यों बताऊं, मैं ज़्यादा ही बताऊंगा, मैं कभी भी जो है नेगेटिव नहीं बोलता, मैं हमेशा बढ़ चढ़ के बोलता हूँ, मैं पॉजिटिव बोलता हूँ। तो फिर ये सौरभ जोशी के लिए इतनी दोगली बात क्यों की? देखा जाए तो इनके अंदर एटीट्यूड बहुत ज़्यादा है, बहुत ही ज़्यादा, और इनकी बीवियों के अंदर भी बहुत ज़्यादा एटीट्यूड है, हमेशा वो इतना एटीट्यूड दिखाती है। और पायल के अंदर तो ख़ास तौर पे लोग जो है हमेशा कमेंट यही करते रहते हैं कि इनकी जो फर्स्ट वाइफ है पायल मलिक, उनके अंदर बहुत ज़्यादा एटीट्यूड भरा हुआ है, कभी भी वो डाउन टू अर्थ रह के जो है बात नहीं करती, किसी से जल्दी से अच्छे से जो है मिलती नहीं है। और कृतिका की बात की जाए तो उसको हमेशा जो है ना कई बार सिंपैथी मिलती है, क्योंकि वो कई बार घर पे रहती है, कहीं भी इनको घूमने जाना होता है तो हमेशा जो है पायल ही साथ जाती है, तो वहाँ पे जो है लोगों की सिंपैथी कृतिका के साथ हो जाती है। तो गाइज़ आप लोगों का क्या कहना है इस वीडियो के बारे में, और आपका जो फेवरेट ब्लॉगर कौन है, जिन जिन के मैंने नाम लिए और इंक्लूड जो Armaan malik, क्या आपका भी इनमें से कोई एक फेवरेट ब्लॉगर है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें एंड बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलिएगा। सो बाय, मैं मिलती हूँ आपसे एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय।